नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel madhu ki pathshala पर। वैसे तो मैं ये वीडियो नहीं बनाना चाहती थी, परंतु न्यूज़ ही इतनी इम्पोर्टेंट थी कि आपके साथ शेयर करना बनता था। haryana टीचर्स भर्ती को लेकर के एक नई अपडेट जो गवर्नमेंट ने डाली है, उससे सिर्फ मायूसी ही बच्चों के हाथ लगने वाली है। तो क्या है ये अपडेट, आप वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। जो बच्चे टीजीटी और पीजीटी की स्क्रीनिंग के लिए दिलो जान से लगे हुए थे, दिन रात मेहनत कर रहे थे, उनको एक पूरी उम्मीद थी कि भर्तियां निकलेंगी तो हमें पहले से ही अपडेट रहना चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग हमें तैयारी करनी चाहिए, तो उनके लिए एक मायूसी भरी खबर है। वो खबर क्या है वो अभी थोड़ी देर में मैं आपको बताती हूँ। ये जो टीजीटी और पीजीटी के काफ़ी सारे पदों पर 2019 में जो आवेदन मांगे गए थे उनसे जुड़ी हुई है। 2020 में जो इसको रिवाइज़ किया गया था, देन 2021 में इसको रिवाइज़ किया गया था, उनसे जुड़ी हुई हमारी खबर है। और एक और चीज़ मैं बता दूं, ये जो पंजाबी और संस्कृत के सब्जेक्ट से रिलेटेड जो भर्तियां निकाली गई थी उनसे भी जुड़ी हुई खबर है। तो वीडियो के अंत तक आप ज़रूर बने रहिएगा। मैं आपसे शेयर कर रही हूँ एक नोटिफिकेशन जो हाल ही में गवर्नमेंट ने जारी किया है। इसमें आप देख पा रहे होंगे ये एक विदड्रॉल नोटिस है। तो विदड्रॉल नोटिस को देखते ही सबका माइंड वहाँ पे प्रिपेयर हो गया होगा कि मैं क्या कहना चाहती हूँ। तो बड़े ध्यान से इसको सुनिएगा। देखिए कि reference Haryana staff selection commission advertising number thirteen two thousand nineteen, यानी कि 2019 में जो आवेदन मांगे गए थे किसके लिए, पीजीटी वेरियस सब्जेक्ट्स, पीजीटी के काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स के लिए जो आवेदन किए गए थे। फिर 2020 में टीजीटी पंजाबी के पदों पर जो आवेदन मांगे गए, 2021 में पीजीटी संस्कृत के लिए जो आवेदन मांगे गए, उन सारी भर्तियों को विदड्रॉ करने का फैसला जो है गवर्नमेंट ने लिया है। तो इसमें आप देख पा रहे होंगे कि इसमें जो यूआरएल है वो भी यूआरएल एड्रेस भी मैंने इसके अंदर शेयर किए हैं। आप मेरे टेलीग्राम चैनल madhu ki pathshala पर जाकर के इसको रीच कर सकते हैं, देख सकते हैं, इसको विजिट कर सकते हैं। तो it is notified for the information of candidates that as per memo number forty two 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 thousand eighteen G G S five G S one, ये आप जो है आप चेक भी कर सकते हैं, जो हमारी कोर्ट की जो साइट होती है आप उस पर चेक कर सकते हैं मेमो नंबर, ठीक है, डाल करके। Dated twenty fifth March two thousand twenty two, पच्चीस मार्च को जो है ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। उसके अनुसार the state government has decided that the advertisement of teaching post of group B, PGT post and group C TGT post be withdrawn due to change of socio-economic and experience criteria. तो पहले जो उन्होंने डिसाइड किया था कि सोशियो इकोनॉमिक के जो है फाइव मार्क्स ही लगेंगे, ठीक है, एक्सपीरियंस क्राइटेरिया भी उसके अंदर ऐड किया जाएगा, तो उसमें भी कुछ चेंजेस किए गए थे, इंटरव्यूज़ ख़त्म कर दिए गए थे। तो उन सबको मिला कर के गवर्नमेंट ये कहती है कि उनको दोबारा से सोच विचार करके पोस्टें जो हैं वो निकाली जाएंगी। तो इसलिए बाकी की जो पोस्टें उन्होंने पहले निकाली थी उनको वो वापस ले रही हैं, उनको वो कैंसिल कर रही हैं। The detail of the post which are hereby withdrawn is as follows. कौन कौन सी पोस्टें इसके अंदर शामिल थी ये मैं आपको बता देती हूँ। दो जो 2019 की पोस्ट इन्होंने विड्रॉ की हैं उसमें हमारे पास आती हैं, देखिए बायोलॉजी की 127 पोस्ट, केमिस्ट्री 131, कॉमर्स 304, कंप्यूटर साइंस 1373, इंग्लिश की 530 पोस्टें थी, फाइन आर्ट में 35 पोस्टें, हिंदी की एक सौ चौरानवे, हिस्ट्री की तीन सौ उनतीस, इसी तरीके से हिस्ट्री तीन सौ उनतीस, मैथ्स 522, म्यूज़िक 35, फिजिकल एजुकेशन 241 और उर्दू की छः पोस्टें इसके अंदर शामिल थी। ठीक है, तो ग्रैंड टोटल अगर हम देखते हैं तो 3827 पोस्ट के लिए जो आवेदन मांगे गए थे 2019 में, उन पोस्टों के लिए आवेदन वापस लेने के लिए बोला गया है, यानी कि वो भर्तियां ही जो हैं वो कैंसिल कर दी गई हैं। फिर उसके बाद पोस्ट फॉर मेवात कैडर, वो तो रेस्ट ऑफ HARYANA के लिए थी, ये यहाँ पे कैंसिल करने की जो बात हुई है वो पोस्ट एक्सेप्ट डिस्ट्रिक्ट मेवात, यानी कि ऑल ओवर HARYANA की बात कर रहे हैं, सिर्फ मेवात की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे मेवात की बात कर रहे हैं कि मेवात के अंदर जो कंप्यूटर साइंस की जो भर्तियाँ थी उनको विड्रॉ किया गया है। उसके बाद एडवर्टाइजिंग नंबर 2021 में जो संस्कृत की पोस्टों के लिए आवेदन मांगे गए थे उसको 2000 पोस्टें थी उसके अंदर, उसमें भी जो है जनरल कैटेगरी की थी और फिर टोटल जो थी 534 पोस्टें थी, इनको भी कैंसिल कर दिया गया है। ठीक है, फिर 2020 में जो टीजीटी पंजाबी के लिए आवेदन मांगे गए थे उनकी जो पोस्टें निकाली गई थी उसमें भी हमारे पास एक सौ छिहत्तर टोटल पोस्टें थी, उनको भी विड्रॉ कर दिया गया है। तो अभी तक के लिए जो टीचर के लिए जो भर्तियां निकाली हुई थी वो सारी भर्तियां वापस ले रही है गवर्नमेंट। और इसमें देखिए दो पहलू हमारे हम सोचने के ले सकते हैं कि एक तो ये कि ये कैंसिल करके सरकार जो है नई तरीके से पोस्टें निकालना चाह रही है, या दूसरा ये हो सकता है कि जो पहले से टीचर्स गवर्नमेंट जॉब में हैं उनको वो अपग्रेड करके उनको वो प्रमोट करके जो है भर्तियां कैंसिल करना चाह रही हैं। तो हो सकता है सोशियो इकोनॉमिक और जो क्राइटेरिया उन्होंने बताया है उसको वो दोबारा से डिसाइड करके एक्सपीरियंस क्राइटेरिया और सोशियो इकोनॉमिक के क्राइटेरिया को दोबारा से डिसाइड करके जो पोस्टें हैं उनको निकाला जाएगा। इसलिए हो सकता है विड्रॉ करने का जो डिसीजन है गवर्नमेंट ने लिया है। तो दोनों तरीके के पहलू आप सोच सकते हैं। हाँ, लेकिन मैं आपको ज़रूर ये कहूँगी कि तैयारी बिल्कुल भी बंद नहीं करेंगे, क्योंकि ये सिर्फ एक चीज़ ये होता है कि आपको बोला जाता है कि पोस्टें कैंसिल हो गई है, फिर तुरंत जो है बाद में पोस्टें निकाल दी जाती हैं। ठीक है, फिर वहाँ पे तैयारी करने का जो क्राइटेरिया है वो हमारा नील हो जाता है। तो डिसअपॉइंट होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिए। जैसे ही कोई नया अपडेट भर्तियों को लेकर के आता है तो हम आपको उससे बिल्कुल अपडेट कराएंगे। टिल then पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए। Thank you very much.